हेलो दोस्तो आपका फिर से एक नए वीडियो पे सुवागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप इस तरह का फोटो एडिटिंग कैसे कर सकते हो इसी के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दूस्तो अगर आप भी चाहते हो इस तरह का photo editing करना fix art से तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखेगा और अगर वीडियो अच्छे लगेगी तो वीडियो को एक like और share करके हमारे चैनल को इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए subscribe जरूर किजिएगा चलिए दूस्तो वी इस पर आना है और जो भी photo आपको लेना है जो भी photo आपको अच्छा लगे वह अपने gallery से यहाँ पर photo को add कर लेना है तो चलिए दूस्तो हम यहां से इस वाले photo को select करते हैं जैसा कि हमने थमनेल में यही वाला photo दिखाया था आपको तो इसी को select करेंगे select करने के बाद दोस्तो यहां पर effects का एक option आपको दिखाई दे रहा है यहां पर effects का यह option है इस पर आपको click करना है click करने के बाद आपके सामने इस तरह का interface open होगा अब दोस्तो जैसा कि आप यहां पर recent का option देख पा रहे है इस पर आपको रहना है ठीक है यहां पर जैसे ही और आपको कहीं पर हम किलिक करते हैं और यहाँ पर आपको background चेंज करना हो तो इस तरह नहुदर कर ले तो आपको सहां नहीं करना चाहते हो कोई बात नहीं नहीं करना मैं बस आपको करके दिखा दता हूं कि आप आप जैसा कि यहां पर देख पारों मैं इधर के साइड और स्क्रोल करूंगा और स्क्रोल करने के बाद यहां पर एक मैजिक का ओप्सन आ जाएगा यहां पर यह मैजिक का ओप्सन है इधर के साइड आप स्क्रोल करोगे तो इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के तरह का फोटो चाहिए उस तरह का आप यहां से रख सकते हो और दोस्तों अगर हम फोटो को नॉर्मल रखेंगे और डायेक्टली हमें यहीं पर फिर एफेक्स प्याना है ठीक है और एकस प्याने के बाद वाफस से हमको यहीं प्याना है मैं दिखा दाता हूं हम मैजिक के पे कर सकते हूं यह सब इफेक्ट घैसा है जैसा कि आप यहां पर देखके हो बहुत सारे आप को questi मिल जाएंगे दिसंकी आप रख सकते हो काफी अचा है फिर बगल में अगर आएंगे तो नहां पर आप जैसा कि देख पारोई में। आपका कुछ इस तरीके से होगा तो आ डिरेक्टली इसे हमें अपने गालरी में सेव कर लेना है तो दोस्तो इसी तरीके से आप भी काट्रून जैसा इमेज पिक्स आर्ट में बना सकते हो तो दोस्तो उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडि में इतना है मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत